हाय फ्रेंड्स, मैं गुंजन, मैं आपका स्वागत करती हूँ bhagyalakshmi annpurna kitchen में। आज हम बनाएंगे आलू के कोफ्ते। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनते हैं ये, और सिंपल तरीके से बन भी जाते हैं। जब घर में कोई सब्जी ना हो तो आप ज़रूर ये कोफ्ते एक बार बना के अपने घर में ट्राई करो। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस हैं, तो बहुत ही टेस्टी बनेगी ये, एक बार ज़रूर बनाना और बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। आप चाहो तो इसे गाढ़ी ग्रेवी रखो तो नाश्ता भी कर सकते हो, इससे हेल्दी नाश्ता भी हो जाएगा। तो चलिए चलने बनाने के लिए हमने लिया है ग्रेवी के लिए 2 प्याज और अदरक और लहसुन ले लिया है हमने, इसे ग्रेट कर लेते हैं। और ये हमने उबले हुए आलू ले लिए थे और ये ठंडी आलू लिए हैं, उबाल के हमने ठंडा कर लिया है और इसे अच्छे से हाथों से मैश कर देंगे। तो इस तरीके से बहुत अच्छे से सारे आलू को मैश कर लिया और ठंडे ही आलू लें। और इसमें बारीक कटे हुए 2 प्याज हमने ऐड कर दिया है और बारीक कटी हुई मिर्ची ऐड कर देंगे और ये धनिया, हरी धनिया ऐड कर देंगे। आपके पास ज़्यादा धनिया हो तो आप ज़्यादा ही क्वान्टिटी में धनिया ऐड करो, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब इसमें हम एक एक करके मसाले ऐड कर देंगे सूखे वाले। तो ये बहुत ही टेस्टी बनने वाली है रेसिपी। आप इसे स्नैक्स में भी खा सकते हो, इस ऐसे भी स्नैक्स में खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो हम इसमें अब 4 चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया, सॉरी 2 चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है। कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट के आटे भी ऐड कर सकते हो। और 2 चम्मच हमने बेसन डाल दिया है। इसमें ज़्यादा बेसन की ज़रूरत नहीं है। आपके पास कॉर्नफ्लोर अगर अवेलेबल हो तो 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें, 4 से 5 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें और कुछ भी नहीं डालें। और इसमें हमने मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया है आधा चम्मच और हल्दी डाल दिया है हमने आधा चम्मच इसमें। ये धनिया पाउडर हमने डाला आधा चम्मच और आधा चम्मच ही जीरा पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच हमने गरम मसाला डाल दिया है इसके अंदर। नमक स्वाद के अनुसार डालें। इसमें हमने अजवाइन डाल दिया है थोड़ा सा हाथ से क्रश करके। तो अब इस सभी को अच्छे से हाथों से मिला देंगे, बहुत अच्छे से मिलाएंगे हाथों से, जो सारे मिक्स हो जाए। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें और जो भी कमी हो वो भी ज़रूर बताएं। तो प्लीज़ ज़रूर ज़रूर आप लाइक करें, जिससे हमारी मोटिवेशन बढ़ती है। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिला लिया है।
तो बहुत अच्छे से मिला लिया हमने। अब इसके बॉल बना लेते हैं, छोटे छोटे नींबू के आकार के बॉल्स बना लें इसके। तो देख सकते हो आप इस तरीके से सारे बॉल्स बना लें छोटे छोटे नींबू के आकार के, जो अंदर तक अच्छे से ये पक जाएंगे। तो आप देखिए इसी तरीके से हम सारे बॉल्स बना के रेडी कर लेते हैं। और एक साइड में हमने तेल गरम करने के लिए भी रख दिया है। एक छोटी सी बना लेंगे लोइयाँ, जो हमारी तेल में डाल के देखेंगे ये बिखरती नहीं है। देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका था, इसमें छोटी सी एक लोई डाल दिया, जिससे देख लेंगे पहले हम बिखरता नहीं है। अगर बिखरता हो तो थोड़ा सा और अरारोट या कॉर्नफ्लावर मिला देंगे इसमें, या बेसन, कुछ भी आप मिला सकते हो जिससे बाइंडिंग बढ़ जाए और ये अच्छे से हो। तो देखिए हमारा तो बिखर नहीं रहा है और हमारा सारा बॉल्स बन के ये तैयार है। आप देख सकते हो सारे बॉल्स हमने बना के रेडी कर लिया है और इसे हम फ्राई कर लेते हैं। और तो आप देख सकते हो ये ज़रा भी नहीं बिखरा है हमारा बॉल्स, एक ज़रा सा भी बिखरा हुआ नहीं है। तो हम इसे अब बाहर निकाल लेते हैं और इसमें अब सारे बॉल्स को ऐड करके फ्राई कर लेंगे अच्छे से। और मीडियम फ्लेम में ही करें ना, फ्लेम स्लो ना तेज़ रखें, जिससे बहुत अच्छे से पकेगा और जलेगा नहीं। तो इसे हल्के हाथों से एक साइड जब पक जाए फिर उल्टेंगे पुलटेंगे, नहीं तो ये फट भी सकती है। तो इसे अच्छे से हम उलट पुलट के पका लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं सभी को। तो एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आप इस तरीके से स्नैक्स में भी सूखा रख सकते हो और स्नैक्स में भी खिला सकते हो, स्टार्टर्स में भी डाल सकते हो। अगर पार्टी, घर की पार्टी हो, कुछ भी हो, तो आप इस बॉल को एक बार ज़रूर बना के स्टार्टर्स में डालो, देखो बहुत ही टेस्टी लगेगी सभी को खाने में। तो आप ज़रूर से ज़रूर एक बार ट्राई करना अपने घर में, बहुत ही टेस्टी और इजीली बन जाती है और बहुत जल्दी भी बन जाती है। बच्चों को तो बहुत ही पसंद है। अगर बच्चे की पार्टी हो तो आप ज़रूर बनाना एक बार इस तरीके से बॉल्स को स्टार्टर्स में। और कोफ्ते भी तो बहुत अच्छे लगते हैं इसके, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो देख सकते हो ये हमारा लाल हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं सभी को बाहर। और इसी प्रकार से और सारे बॉल्स को हम छान लेंगे, छान के निकाल लेंगे बाहर।
तो देखिए हमने सारे बॉल्स छान लिए हैं और इसी तेल में अब तेल थोड़ी कम कर देंगे और इसी तेल में अब हम फ़ोरन डाल दे रहे हैं। फ़ोरन में हमने मिर्च पाउडर डाला है, पचफोरन डाला है और तेज़पत्ता डाला है और हींग भी थोड़ा सा डाला था। अब इसके अंदर हमने जो मसाले पीस के रखे थे, प्याज, अदरक और लहसुन वाले, वो डाल दिए हैं और इसे थोड़ी देर तक फ्राई कर लेंगे हम। तो ये अब हम फ्राई हो चुका है। तो इसमें हमने आधी चम्मच मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमने रेड चिली पाउडर डाला है जिससे टेस्ट ग्रेवी अच्छी लगेगी, तीखी वाली नहीं है ये। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो ज़्यादा तीखी मत देना, तीखी। इसे भी अच्छे से हमने मिला लिया है। इसमें आधी चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। एक चम्मच हमने जीरा पाउडर ऐड किया और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर तक फ्राई कर लिया है। अब नमक इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे और इतना ही नमक डालें क्योंकि हमारे कोफ्ते में भी नमक है, तो आप ठीक अंदाजे से डालें। तो इसे थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। अब देख सकते हो ये फ्राई हो चुका है। तो इसमें हम टमाटर डाल दे रहे हैं और टमाटर को भी गलने तक फ्राई करेंगे। तो हमारा टमाटर गल चुका है बहुत अच्छे से। इसमें कस्तूरी मेथी हमने 1 चम्मच डाल दिया है और इसे भी अच्छे से थोड़ी देर तक फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इसमें हमने अब सब्जी मसाला डाल दिया है 1 चम्मच, या मिक्स मसाला डालें। तो इसके अंदर हम पानी ऐड कर देंगे। पानी अपने अनुसार डालें, ग्रेवी जैसा आप रखना चाहे वैसा डालें। तो इसमें हमने पानी डाल दिया और इसे अब ढक के उबाला आने तक पकाएंगे। तो देखिए ये अच्छे से उबल चुका है। तो अब हम इसे गैस को बंद कर देंगे और बिल्कुल ठंडा होने देंगे। फिर इसमें सारे बॉल्स ऐड करेंगे। तो अब ये हमारा बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम एक एक करके सारे बॉल्स ऐड कर देंगे।
तो आप देख सकते हो हमने सारे बॉल्स को ऐड कर दिए हैं और ये बहुत अच्छे से ग्रेवी भी गाढ़ी हो चुकी है। और ये थोड़ी देर इसे तो देखिए कितनी अच्छी ये ग्रेवी हो चुकी है और ये गाढ़ी भी हो चुकी है। और ये थोड़े बॉल्स पानी सोखेंगे तो और भी ये गाढ़ी हो जाएगी। तो आप इस तरीके से ज़रूर अपने घर में बनाएं और फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर खिलाएं। आप अगर बना के खिलाओगे तो सभी पूछेंगे इसे कैसे बना है और सभी बहुत ही तारीफ़ करेंगे। तो आप एक बार ज़रूर बनाना और बच्चे की तो फेवरेट है, तो आप एक बार ज़रूर।